संजर राओ जी, आपने मुझे कहा कि मैं एक हराम खोर लड़की हूँ आप एक सरकारी मुलाजी में एक मंतरी आप तो जानते ही होगे कि इस देश में हर दिन नहीं, हर घंटे कितनी लड़कियों के बालातकार हो रहे हैं इसका जिम्मेदार है यह जो मांसिक्ता आपने जिसका भॉंडा परदर्शन पूरे समाज के सामने पूरे देश के सामने किया है वो मानसिक्ता इसकी जिम्मेदार है और इस देश की इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेगी संजी आपने उन सब महिलाओं का शोशन करने वालों को शक्तिकरन किया है इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेगी और जब आमिर खान जी ने कहा था मुझे इस देश मे एक दो किसी ने हराम खोर नहीं कहा या जब नसिर दिन शार्ड जी ने कहा था तब उनको किसी ने हराम खोर नहीं कहा जो मुंबई पुलिस की मैं तारीफ करते हुई नहीं थखती थी आप देख लीजे मेरे पुराने कोई भी इंट्रव्यो आज जब वो पालगर की लिंचिंग में साध्यों को के सामने वो कुछ नहीं करते हैं खड़े रहते हैं या लाचार बाग जैसे कि सुषान के पिदाजी नहीं लेते हैं मेरी स्टेटमेंट नहीं लेते हैं तो इस परसाशन के चलते हुए गर मैं उनकी निंदा करती हूँ यह मेरी अभिव्यक्ति की अजादी है मैं उनकी निंदा करती हूँ संजे जी में आपकी निंदा करती हूँ आप महराष्ट्र नहीं है आप यह नहीं कह सते कि मैंने महराष्ट्र की निंदा की और संजे जी मैं 9 सब्टेंबर को आ रही हूँ आपके लोग कह रहे हैं कि आप ल मिलते हैं 9 सब्टेंबर को जैहिंद जैमहराश्ट्र अग्सलवादियों के गड़ तक जोपडि से मेलों तक ठेलों से मेलों तक पक्डंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्यों तक राज़्डीती से कूट मीती तक दकन नूज आपके हक्प आप देख रहे हैं दखल न्यूज